Corona काल के दौरान Indore की पुलिस अपनी सेहत का ख्याल रखने के साथ ही अपने कर्तव्य का भी पालन दिन रात कर रही है। वहीं अपनी ड्यूटी के दौरान गश्त करने वाली महिला पुलिसकर्मी का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इस वीडियो का ये नजारा Indore की सड़कों पर देखने को मिल रहा है। एक और पुलिसकर्मी कई घंटे काम कर रही है, वहीं इस विपरीत परिस्थितियों में लोगों को Corona के साथ ही सेहत के लिए भी जागरूक करने का काम Indore की पुलिस कर रही है। थाना रावजी बाजार की सब इंस्पेक्टर सीमा धाकड़ अपने साथी पुलिसकर्मियों को साइकिल से थाना क्षेत्र में गश्त कर रही है। इस दौरान छोटी छोटी तंग गलियों में जहां पुलिस के बड़े वाहन नहीं जा पाते, वहां ये साइकिल से जाकर लोगों को जनता कर्फ्यू का पालन करा रही है। जो लोग बिना मास्क के गलियों में घूम रहे हैं, उन्हें भी हल्की फुल्की डांट देकर समझाया जा रहा है। वहीं इस विशेष गश्त को लेकर जब पुलिसकर्मी से बात की गई तो उन्होंने कहा कि इस गंभीर समय में लोगों के बीच जाना और खास तौर पर गली मोहल्ले में तंग सड़कों में पुलिस की गाड़ियां पहुंच नहीं पाती, इसलिए साइकिल का प्रयोग किया गया। इसमें पेट्रोल और डीजल की बचत भी होगी और हमारे साथी पुलिसकर्मियों की सेहत भी ठीक रहेगी। घर पर वैसे भी कोई एक्सरसाइज नहीं हो रही है और जिम भी बंद है, इसलिए साइकिल चलाने से ड्यूटी भी हो जाती है और वर्कआउट भी हो जाता है। इस युवा पुलिस अधिकारी ने अपने और अपने साथी पुलिसकर्मियों को फिट रहने के लिए जो काम किया वो तारीफ काबिल है। शहर में अन्य थानों में भी इसी तरह से गश्त होना चाहिए ताकि हर पुलिसकर्मी फिट रह सके और मुस्तैदी से अपनी ड्यूटी कर सके।
लगातार भ्रमण किया जा रहा है और लोगों को बाहर ना निकलने और Corona की गाइडलाइन के संबंध में समझाया जा रहा है। चूँकि हमारे मोहल्ले में छोटी छोटी गलियाँ हैं तो वहाँ पे गाड़ियाँ नहीं जा पाती हैं और एक तरह से एक्सरसाइज भी हो जाती है तो उनसे पर्सनली मिलकर उनको समझाया जाता है कि अनावश्यक आप बाहर ना निकले। तो ये सारे संदेश थाना प्रभारी महोदय के आदेशानुसार साइकिलिंग के ज़रिए रोज़ाना सात से आठ फ्लैग मार्च के दौरान गलियों में घूमकर ये उनको समझाया।